Q1. बताईए भारतिय सम्विधान को अंगिकार कब किया गया था? Candidate बताती है सर, भारतिय सम्विधान को 26 नवंबर 1949 में अंगिकार किया गया था. Q2. बताईए भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? Candidate बताती है सर, Q3. बताईए भारत में आर्थिक यूजना का प्रारंब कब हुआ? Candidate बताती है सर, भारत में आर्थिक यूजना का प्रारंब 1951 में हुआ था. Q4. बताईए भारत के मुख्य न्यायादीश, चीफ जस्टिस की नियुक्ती कौन करता है? Candidate बताती है सर, भारत के मुख्य न्यायादीश, चीफ जस्टिस की नियुक्ती भारत के राष्ट्रपती करते हैं. Q5. बताईए भारत का सर्वोच्च न्यायाले कहां स्थित है? Q6. बताईए पंचायती राज विवस्था की स्थापना सम्विधान के किस संशोधन के तहत हुई थी? Q7. बताईए भारत की संसद किस प्रकार की प्रणाली का अनुसरन करती है? Q8. बताईए विश्व बैंक का मुख्याले कहां स्थित है? Q8. बताईए विश्व बैंक का मुख्याले वशिंगटन डी-सी में स्थित है? Q9. बताईए किस अधिनियम के तहट भारत में प्रतम बार चुनाव का आयोजन किया गया? Q10. बताईए न्याय का अधिकार किस अनुच्छेद में उलिखित है? Q11. बताईए भारत में योजना आयोग को किस ने प्रतिस्थापित किया? Q11. बताईए वन्दे मातर्म को राश्रिय गीत का दरजा कब दिया गया? Q11. बताईए वन्दे मातर्म को राश्रिय गीत का दरजा साल 1950 को दिया गया था Q13. बताईए सम्विधान सभा का अध्यक्ष कौन था? Q14. बताईए भारत में मौलिक अधिकार किस अनुच्चेद से किस अनुच्चेद तक है? Q15. बताईए किस योजना के तहट पहली बार पंचवर्शिय योजना को अपनाया गया था? Q15. बताईए सर, महालनोबिस मौडल योजना के तहट पहली बार पंचवर्शिय योजना को अपनाया गया था